कैसे हो आप सब लोग गाईज चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की करेंट फीलिंग्स करेंट एनरजी क्या है तो वीवर जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू कर दीजिए अगर आपके साथ में रीडिंग रेजोनेट करती है तो वह की वीवर्स ए इस युनिवर्स एंजल्स बताएं मेरे वीवर्स के पर्सन की करेंट एनरजी क्या है अब इतने सारी एनरजी तो नहीं ले सकते ओके सो तीन काड़ यहां पर आए हमारे पास सेवन चक्रा एंजल ऑफ स्ट्रेंथ एंद थर्ड चक्रा बटम से हीलर आप दे एजिस के एनरजी है टैरो से देखते हैं क्या कुछ आता है आपके लिए क्या क्या कुछ आप आपके लिए खर्डबा आपके लाइं लिए okay, knight of sword, eight of wands, six of cups, ten of coins के नर्जी है हाँ पे, okay, okay, so we have eight of sword, seven of cups, nine of coins, and the king of cups के अर्जी है यहाँ पे, okay, so I hope आपको सारे कार्ड अच्छी से नजर आ रहे होंगे, bottom से हमार पर ten of cups भी है, ten of coin भी है, हाँ पे निकल के आया है, okay, so I think guys, अब आपको सारे कार्ड नजर आ रहे होंगे, okay, तो सबसे पहले viewers, अगर हम बात करें कि आपके person की current energy क्या है, तो current energy मुझे यह नजर आ रहा है, viewers, कि आपके person no doubt, अपनी एक situation जो यहाँ पे उनकी eight of sword की दिखाती है, जिसमें से वो person आपके निकलना चाहते है, maybe, इनको, यह अपने आपको पता है कि आप फील कर रहे हैं, आपके person, यह अपने आपको ऐसा ही feel करते हैं, जैसे यह मुझसे कुछ हो नहीं पाएगा, मैं कर नहीं पाऊंगा, यह कर नहीं पाऊंगी, मैं सामना नहीं कर पाऊंगे, situation का, जो situation इनको फिलाल, कही न कहीं tough लग रही है, इनके comparison में, में भी हो सकता है आपके comparison में वो situation इतनी tough ना हो लेकिन आपके person की जो thinking बताती है कि इनको ये connection में आगे बढ़ना मतलब बहुत ज़्यादा challenging लग रहा है कही न कहीं और ये person अपनी वो strength को यहाँ पे अठाने के कोशिश करें क्योंकि अब ये इस energy में यानि कही एट-of-sode के energy में नहीं रहना चाहते है ये ट्राप नहीं रहना चाहते है ये आपसे दूरियां नहीं रखना चाहते हैं ये यही कही नहीं सोच रहे हैं कि इनको आपके साथ में जो blocking and blocking का चकर है system है on-off करना आना फिर जाना बाते चुपाना या फिर जो मन में है आपको clear नहीं करना इनके मन में इस तरह की मैं feeling भावनाओ को देख रही हूँ कि इन्होंने कहीं आपके साथ में जो on-off रखा है situation को ठीक and no contact zone में आपको डाल देना इस रिष्टे को डाल देना कुछ clarity नहीं देना तो आज ये कही न कही मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये यही सोच रहे है आपके person कि इनको ये चीज़े आप face करनी होंगी क्योंकि ये आपकी बिना नहीं रह पारे में भी क्योंकि हमारे पास energy यहीं दिखाती कि इनके जो ख्वाईशे है इन्होंने जो सोचा है इन्हों आपकी तरफ जो कदम नहीं उठा रहा था नहीं बढ़ा रहा था आज ये जो person आपके साथ में कदम बढ़ाता हुआ आपके साथ में रिष्टे निभाता हुआ रिष्टों को आगे चलाता वह नज़र आ रहा है क्योंकि यहां पर मैं ऐसा देख पारी है क्योंकि ये रिष था कहीं ना कहीं डेंजर लगना थोड़ा सा यहां पर कुछ लोग लिए ऐसा नज़र आ रहा है में भी यहां पर बहुत स्टॉंगली जो मुझे अनर्जी दिख रही है आप दोनों की बीच में बहुत आफ दो लोगों से ये रीडिंग रेजनेट करेगी इस बात को लेकि कि आप दोनों की बीच में एक extra marital affair हो सकता है यानि आप भी married और आपका person भी married हो सकता है ठीक है यहां पर ऐसे energy मुझे नज़र आ रहे है में भी आप लोग पड़ोसी हो सकते हो दूसरे के या फिर आप कहीं नज़र आ रहा है जैसे कि आप लोग दूसरे को जानते हो अगा आप सकता है कि आप लोग शादी से पहले दूसरे को जानते हो फिर अब दुबारा से उनसे मुलाकात हो गई है ठीक है या या यह जो रिष्टा है आप दोनों का यह मतलब काफी time पुराना हो सकता है और normal cases में अगर हम देखें मतलब यहां पर सारी energy के बात हो रही है अगर यह रिष्टा आपका इस तरह से नहीं है लेकिन वैसे मुझे नजर आ रहा है कहीना कि यह most of the cases में resonate करेगी और दूसरी जो energy यहां पर pick up हो रही हो यह कि आप दोनों की बीच में अगर एक रिष्टा बहुत strongly रहा है और आपके person ने just because कि उनको यह रिष्टा अब और ज़् अगर इस तरह से नहीं है तो family influences मुझे यहां पर नजर आ रहे हैं लेकिन यहां पर ऐसा ही नजर आ रहा है कि आप जो भी आप दोनों की बीच में family influences हैं आपका person अब यह चाहता है कि हम इन चीजों को आप पहिना कहीं देखें आगे, इनका solution निकाले, fight करे, बात करे, communication करें इस रिष्टे को लेकि जैसे कि argument करना, अपनी बाते सामने रखना, जो यह पहले नहीं रख पा रहे थे, ठीक है, कि यह रिष्टा मुझे चाहिए, यह नहीं चाहिए, क्या था इनके मन में, तो यह नजर आ रहा है कि yes, definitely, आपके person ने इस connection में, यानि देख रहे हैं यहां हीलर है, तो यहां पर इस रिष्टे में हीलिंग नजर आ रहे है, किसी भी तरह से आप इस रिष्टे को लेके चल रहे हो, लेकि नो डाउट यह person आपके साथ में, एक king of cups की energy में आ रहा है, यानि कि अपना प्यार आप पे लुटाने के लिए person तयार नजर आ रहा है, क्यों या कुछ चीजे हो गई रिष्टे के अंदर unnecessary हो गई, आपका रिष्टा बिखर गया, तोट गया, में भी सम चीजे, कुछ चीजे रिवील हो गई, सामने आ गई, ठीक है, जैसे family के सामने आ जाना, उनकी family, आपकी family, और वहापे problem create हो ना, फिर इनो नो ने सूचा कि चलो इस रिष्टे को ही पर डियांट करते हैं, अब रिष्टा नहीं चल सकता, क्योंकि ना तो आप आगे बढ़ सकते हैं ना ही आपके person आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन आप उनके अंदर कहीना की हिम्मत आ रही है, कि वो चाहे back door से ही सही, लेकिन हाँ चीजे आप ओपन करेंग और देखते हैं यहां पर क्या कुछ है आपके लिए, आपके बारे में सोच बहुत जादा रहे हैं, उनको आपको लेकि इतनी जादा ओवर्थिंकिंग हो रही है कि वो तो seven of cups viewers यहां पर दो बार निकल के आया है और यह person यही सोच रहा है आपके लिए कि इसको आपके साथ में एक जो ब्लॉक बगरा है या फिर on off है उसको अब इसको open करना है ठीक है, यहां पर यह situation नज़र आ रही है, देखो king of cups अगेन आया है हमारे पास, यह person viewers आपका प्य बहुत है आपके लिए, इसके दिल में emotions बहुत है आपके लिए पर यह दिखा नहीं रहा था आपको, यह दिखाना नहीं चाहता था, just because कि इसको कुछ fear factor था, यह person टेंशन में आ गया था, इस रिष्टे को लेके वह चीज़े आपके नज़र आ रही है, आप यह person viewers मुझे इसको अकेले रहते रहते हैं, यह अपने life में कहीना कि इस तरह से life को जीते जीते, जहां पर इसका कोई, मतलब कहते हैं, ऐसे रिष्टे में आपका person हो सकता है, जहां पर यह सिरफ एक compromise कर रहा था, कि यार चलो ठीक है, हम इसी चीज़ को निभाते हैं, हमें यही करना चाह हैं, या फिर कहीना कि ऐसे person से आपका person रिष्टा लेके चल रहा था विवज़ जिसको इसकी value ही नहीं थी, कहते हैं, इसकी value नहीं करता है, जो इसकी value नहीं करता है, इसको अपना future secure नजर आता है, इसलिए वो कहीना कि उसकी पीछे भागता है, कि यार इससे मुझे financial help मिले करता है, वो नजर आ रहा था, लेकिन आप ये person compromise नहीं करना चाहता है, ये इस रिष्टे को भी साथ में लेके चलना चाहता है, क्योंकि इसकी जो खुशी है, वो कहीना कि इससे दूर है, और वो आपी के पास में है, तो यहाँ पर यहीं नजर आ रहा है, फिर से आपके परसन हो सकता है, पहले ये person शायद में भी जब आपसे जुड़ा होता है, यह नहीं हो, या फिर यह अपने आपको जिससे की बहुता यह दिखाता हो, कि नहीं यह सही नहीं है, या फिर यह गलत है, यह गलत है, हमें एक सिस्टम में चलना चाहिए हमारा एक दाइरा होता है हम उसे बाहर नहीं निकल सकते, ठीक है, तो यहाँ पर वही देख पारीवर्स किया, इसने आज वो सब चीज़ें जिसे की किनारे कर दी है, वो दाइरा जो इसको आपकी तरह आने से रोक रहा था, आज इसने अपनी लाइफ में से उन चीज़ों को फोकस करना या उनके एक लास्ट कार्ड लेते हैं आपके लिए, ओके, तो यहाँ पर विवर्स हमारे पास है, डेसिपेटिंग के एनरजी, बाटम से हमारे पास है, गिल्टी, इस परसन को विवर्स मुझे ऐसा नजरा रहा, इसकी कहिना के गिल्टी थी ऐसी, इसके दिल में कुछ ऐसी बाते थ ठीक है, जिसकी विवज़े से आपका परसन आपके ओपर ध्यान नहीं दे रहा था, और कुछ गिल्टी विवर्स कहते हैं इससे गिल्टी विवर्स को जो जीने ना दे या फिर उसकी आगे ना बढ़ने थे, तो आज मुझे एसा नजर आ रहा है विवर्स की इस आपका जो person है free करके अपनी life में कुछ चीजे ठीक करने के कोशिश करेगा balance करने के आपका person यहाँ पे कोशिश करेगा और वही चीज़ गाइस मुझे यहाँ पे नजर आ रही जिसे कि वो past की memories को बहुत ज़दा यहाँ पे recall कर रहे हैं आपके साथ में नया future यहाँ पे आपका person देखता हूँ मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है okay so यहाँ पे आपके person का जो भी mindset था आपको लेके वो मुझे यहाँ पे कही ना कही reduce होता हूँ नजर आ रहा है maybe आपके person ने आपका साथ इसलिए छोड़ा था कि आपके साथ में उसमें serious नहीं थे लेकिन अब और जादा मुझे serious नेस के साथ में आपके person आपके life में मुझे आते वे नजर आ रहा है इनको ऐसास हो गया है कि इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था आपके साथ में अगर commitment किया है तो उसको पूरा कही न कई करना चाहिए था इसलिए यहां पर आपकी तरफ देख रहे हूं न यहां पर एक cd एक bridge बनता हुआ नजर आ रहा है इस connection के अंदर जो कही न कई आपको इस रिष्टे में बापिस से लेके आता है इसलिए मैं कहारी हूं back door entry है फ्रेंट डोर तो नहीं है लेकिन हां back door entry यहां पर नजर आ रही है तो यह है वीवर्स रिडिंग आपके रिए आपके साथ में रिडिंग टाइस उनेट हुई होगी अगर वीवर्स हुई है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मिलते हुआ वर्स नेक्स रिडिंग में तिल देन टेक्ट यरोसर्फ गट ब्लेस वर्स थैंक यू वोचिंग आइस बाबाए